हाँ जी, तो अपन जो Direct Tax स्टार्ट कर रहे हैं, Direct Tax स्टार्ट करने से पहले Direct Tax स्टार्ट करने से पहले एक बार अपन टैक्स सिस्टम को समझ लेते हैं कि हमारे इंडिया में टैक्स सिस्टम क्या है, क्योंकि सारा सब कुछ, क्योंकि Direct Tax तो बाद की बातें हैं। देखो पहले अपन मैं थोड़ा सा अगर आपको सिलेबस की बात करूं, इंटर लेवल पे आप लोगों के कॉस्टिंग, अकाउंटिंग सब कुछ है, उसमें एक सब्जेक्ट टैक्स का भी है, उसमें एक सब्जेक्ट टैक्स का भी है। उस टैक्स में इन्होंने दो पार्ट किए हुए हैं, एक Direct Tax है और एक इनडायरेक्ट टैक्स है। तो Direct Tax और इनडायरेक्ट टैक्स बाद में देखते हैं, पहले देखते हैं ये टैक्स क्या होता है, क्योंकि इंटर लेवल पर है, ठीक है, बिल्कुल नया नया हमारे लिए ये सब्जेक्ट है। तो सबसे पहले एक नॉर्मल बेसिक डेफिनेशन हम समझ लेते हैं कि टैक्स की बेसिक डेफिनेशन क्या है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं टैक्स की, अगर मैं बात करूं टैक्स की, तो टैक्स का मतलब क्या है? देखो टैक्स सिंपली अगर मैं बात करूं नॉर्मल लैंग्वेज की, या एक मूवी भी आ चुकी है इसके ऊपर, लगान, ठीक है, कि एक तरीके से एक चार्ज होता है जो कलेक्ट किया जाता है, एक चार्ज होता है जो कलेक्ट किया जाता है। तो इसकी डेफिनेशन भी ऐसी है, tax is a charge. Tax क्या है? एक charge which is collected by the government, which is collected by the government. जो कौन कलेक्ट करती है? गवर्नमेंट कलेक्ट करती है from the public at large, ठीक है। पब्लिक से गवर्नमेंट एक चार्ज कलेक्ट करती है, ठीक है। क्यों कलेक्ट करती है? क्यों कलेक्ट करती है? वो जो चार्ज कलेक्ट करती है, ऐसा गवर्नमेंट का कहना है कि हम आपसे एक पैसा वसूल करेंगे, एक अमाउंट वसूल करेंगे टैक्स के माध्यम से, और उस पैसे को, उस रेवेन्यू को जो हमें जनरेट हुई है, हम यानी भारत सरकार जो जनरेट हुई है, वो हम आपकी ही यूटिलिटी में यूज करेंगे, वो हम आपकी ही यूटिलिटी में, जैसे कि रोड बना दिया, ब्रिज बना दिया, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, इनके पास जो रेवेन्यू आता है वो भारत सरकार ही देती है। लेकिन भारत सरकार उस रेवेन्यू को कलेक्ट कहां से करती है? पब्लिक से कलेक्ट करती है। और किस माध्यम से कलेक्ट करती है? टैक्स के माध्यम से कलेक्ट करती है। किसके माध्यम से? टैक्स के माध्यम से। तो टैक्स की अगर नॉर्मल डेफिनेशन की बात करूं तो tax, it is a charge, it is a charge charged by government, charged by government from public for the utility, for the utility, ठीक है। एक चार्ज है जो गवर्नमेंट कलेक्ट करती है। अब कलेक्ट कितने तरीके से करती है अब उस पर डिस्कस कर लेते हैं कि कलेक्ट कैसे करती है। तो बच्चों टैक्स को जो कलेक्ट करती है वो दो तरीके से कलेक्ट करती है। एक डायरेक्टली कलेक्ट करती है, और एक इनडायरेक्टली कलेक्ट करती है। एक डायरेक्टली कलेक्ट करती है और एक इनडायरेक्टली कलेक्ट करती है। जो डायरेक्टली कलेक्ट करती है उसे Direct Tax बोलते हैं और जो इनडायरेक्टली कलेक्ट करती है उसे इनडायरेक्ट टैक्स बोलते हैं, उसे इनडायरेक्ट टैक्स बोलते हैं। ठीक है, फिर अलग अलग नाम से, अब Direct Tax में भी अलग नाम है, इनडायरेक्ट टैक्स में भी टैक्स के अलग अलग नाम से गवर्नमेंट कलेक्ट करती है। बट पहले हम ये समझ लेते हैं कि Direct Tax और इनडायरेक्ट टैक्स में डिफरेंस क्या है। Direct Tax और इनडायरेक्ट टैक्स में डिफरेंस क्या है। तो बच्चों Direct Tax का मतलब यह है अल्टीमेट जो बर्डन पड़ेगा, अल्टीमेट बर्डन है कि हम उसी पर्सन से टैक्स कलेक्ट करेंगे, हम उसी पर्सन से टैक्स कलेक्ट करेंगे जो इनकम अर्न करता है। इसको पूरी तरीके से इनकम बेस्ड किया हुआ है। Direct Tax को पूरी तरीके से क्या किया हुआ है, इनकम बेस्ड किया हुआ है, और इनडायरेक्ट टैक्स को गुड्स और सर्विस बेस्ड किया हुआ है। इनडायरेक्ट टैक्स को गुड्स और सर्विस बेस्ड किया हुआ है, Direct Tax को इनकम बेस्ड किया हुआ है कि डायरेक्टली हम उसी पर्सन से टैक्स कलेक्ट करेंगे, डायरेक्टली हम उसी पर्सन से टैक्स कलेक्ट करेंगे जो इनकम अर्न करेगा, जो इनकम अर्न करेगा। तो it is a tax which is charged on income, it is a tax which is charged on income. और क्यों डायरेक्ट बोल रहे हैं बच्चों हम? डायरेक्ट हम इसलिए बोल रहे हैं कि यहां सिर्फ दो ही लोग आपको दिखेंगे, एक गवर्नमेंट और एक person who earn income. Government और पर्सन, बस इन दोनों के बीच के ट्रांजेक्शन, इन दोनों के बीच का इंटरेक्शन है Direct Tax, एक गवर्नमेंट का और एक पर्सन का। और पर्सन यहां पर कौन है? पर्सन वो है जो इनकम अर्न करता है। तो Direct Tax में बच्चों इन्होंने डाला हुआ है इनकम टैक्स। कौन सा टैक्स डाला हुआ है? Income tax. ठीक है, पहले यहां पर वेल्थ टैक्स और ये सब होता था, बट अब वो अबॉलिश्ड हो चुका है। तो Direct Tax में अब एक ही टैक्स सिस्टम चल रहा है, and that is income tax, a tax which is charged on income, tax on income, tax on income. ठीक है यहां तक ओके। तो Direct Tax में इनकम टैक्स है, और इनकम टैक्स क्या है? A tax, a charge which is on income, जो इनकम पर लगता है। तो इनकम बेस्ड जो टैक्स है, इनकम बेस्ड जो टैक्स है वो आपका Direct Tax है। वो आपका कौन सा टैक्स है? Direct Tax है। और जो गुड्स और सर्विस बेस्ड है वो आपका इनडायरेक्ट टैक्स है। तो अपन इनडायरेक्ट टैक्स पर भी अपन डिस्कस करते हैं कि अब इनडायरेक्ट टैक्स में इन्होंने क्या है। अच्छा, इनडायरेक्ट टैक्स में चक्कर क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। इनडायरेक्ट टैक्स का, इनडायरेक्ट टैक्स को इनडायरेक्ट टैक्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनडायरेक्टली वे में गवर्नमेंट के पास पहुंचता है, इनडायरेक्टली वे में गवर्नमेंट के पास पहुंचता है। देखो यहां पर मैन्युफैक्चरर, होलसेलर, रिटेलर और कस्टमर, क्योंकि मैंने आपको बताया गुड्स एंड सर्विस बेस्ड है, गुड्स एंड सर्विस बेस्ड है, तो goods industry and service industry, उसमें आपको मैन्युफैक्चरर मिलेंगे, होलसेलर मिलेंगे, रिटेलर मिलेंगे और कस्टमर मिलेंगे।
ठीक है, चार आपको ले लेंगे। तो गवर्नमेंट जो कलेक्ट करती है वो इन तीन लोगों से कलेक्ट करती है। किन तीन लोगों से? मैन्युफैक्चरर से, होलसेलर से और रिटेलर से। किसके ऊपर कलेक्ट करती है? गुड्स के ऊपर और सर्विस के ऊपर। किस पर कलेक्ट करती है? गुड्स के ऊपर और सर्विस के ऊपर। कि मैन्युफैक्चरर, होलसेलर, रिटेलर, तुम गुड्स बेचोगे या सर्विस दोगे तो हम तुमसे टैक्स लेंगे, हम तुमसे टैक्स लेंगे। लेकिन दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि यहां जो टैक्स लेंगे, मैन्युफैक्चरर से जो गवर्नमेंट टैक्स लेगी, मैन्युफैक्चरर से गवर्नमेंट जो टैक्स लेगी वो मैन्युफैक्चरर होलसेलर से लेगा, होलसेलर से कलेक्ट करेगा, गवर्नमेंट को दे देगा, गवर्नमेंट को दे देगा। इनडायरेक्ट वे में आया। पे करने वाला कौन हुआ? टैक्स पे करने वाला कौन हुआ? होलसेलर हुआ। लेकिन गवर्नमेंट ने कलेक्ट किससे किया? कलेक्ट किससे किया? कलेक्ट किया इस मैन्युफैक्चरर से, कलेक्ट किया इस मैन्युफैक्चरर से। इनडायरेक्ट वे में, डायरेक्टली कनेक्ट नहीं हो रही है गवर्नमेंट। होलसेलर से भी कलेक्ट करेगी, लेकिन होलसेलर किससे कलेक्ट करके देगा? रिटेलर से कलेक्ट करके देगा। होलसेलर किससे कलेक्ट करके देगा? रिटेलर से कलेक्ट करके देगा टैक्स को। और रिटेलर से भी गवर्नमेंट टैक्स लेगी, लेकिन रिटेलर्स किससे कलेक्ट करेगा? रिटेलर कस्टमर से कलेक्ट करेगा। और कस्टमर बेचारा किसी से कलेक्ट नहीं कर सकता, कस्टमर तो उसका यूज करेगा, गुड्स का और सर्विस को कंज्यूम करेगा। तो it is a last burden. ये डेफिनेशन में आप देखोगे लास्ट बर्डन जो टैक्स का पड़ता है वो कस्टमर पर ही पड़ता है। लास्ट बर्डन जो टैक्स का पड़ता है इनडायरेक्ट टैक्स में वो किस पर पड़ता है? कस्टमर पे पड़ता है। तो टैक्स एजेंसीज गवर्नमेंट की नजर में टैक्स कलेक्ट करने वाली एजेंसीज तो तीन है, मैन्युफैक्चरर, होलसेलर, रिटेलर। लेकिन बेचारा जो अल्टीमेट टैक्स दे रहा है वो कौन दे रहा है? कस्टमर दे रहा है। अल्टीमेट टैक्स जो दे रहा है वो कौन दे रहा है? कस्टमर दे रहा है। That is why it is indirect tax, that is why it is indirect tax. अब इस इनडायरेक्ट टैक्स में बच्चों दो पार्ट में बांटूंगा आपकी नॉलेज के लिए। इनडायरेक्ट टैक्स में अप टू थर्टी जून दो हज़ार सत्रह अलग अलग नाम से टैक्स थे, अलग अलग नाम से इनडायरेक्ट टैक्स में। जैसे कि डायरेक्ट टैक्स में इनकम टैक्स है, वैसे इनडायरेक्ट टैक्स में अलग अलग नाम से टैक्स हुआ करते थे। और first July two thousand seventeen onwards, first July two thousand seventeen onwards indirect tax में अलग अलग टैक्स हैं, इनडायरेक्ट टैक्स में अलग अलग टैक्स हैं। अब तीस जून दो हज़ार सत्रह तक इनडायरेक्ट टैक्स में गवर्नमेंट किस किस नाम से टैक्स लेती थी उस पर डिस्कस कर लेते हैं आपकी नॉलेज के लिए। तीस जून दो हज़ार सत्रह तक इनडायरेक्ट टैक्स के नाम पे गवर्नमेंट जो टैक्स कलेक्ट करती थी वो मोटा मोटा में चार जो मेजर रेवेन्यू सोर्स हुआ करते थे गवर्नमेंट के। ऐसे तो बहुत सारे टैक्स सिस्टम है, ऐसे तो बयासी तिरासी टैक्स सिस्टम्स हैं, लेकिन तीस जून दो हज़ार सत्रह तक जो मेजर रेवेन्यू कलेक्शन टैक्स हुआ करते थे कलेक्ट, वो क्या है? एक था वैट, एक था सर्विस टैक्स, एक थी एक्साइज ड्यूटी एक थी आपकी एक्साइज और एक है आपका कस्टम, एक है आपका कस्टम, ठीक है। वैट क्या होता है? वैट हो गया value added tax. Service tax क्या हो गया? सर्विस टैक्स तो सर्विस टैक्स ही है, वैल्यू एडेड टैक्स फुल हो गया। अब देखो वैल्यू एडेड टैक्स जो वैट है वो टैक्स किस पर है? जैसे कि Direct Tax इनकम के ऊपर था, इनकम टैक्स, वैसे वैट किसके ऊपर था? वैट था बच्चों गुड्स के ऊपर, टैक्स ऑन गुड्स। वैट किसके ऊपर था? गुड्स के ऊपर। यानी कि अगर manufacturer, wholesaler, retailer, manufacturer wholesaler को गुड्स बेचता था ना, तो तीस जून दो हज़ार सत्रह तक जो इनडायरेक्ट टैक्स में टैक्स कलेक्ट होता था वो होलसेलर से ये मैन्युफैक्चरर वैट के नाम से लेता था टैक्स। किसके नाम से? वैट के नाम से। फुल फॉर्म क्या है? Value added tax. Full form क्या है? Value added tax. ठीक है, यहां तक। सर्विस टैक्स क्या है? Tax on service. कि अगर अब मैन्युफैक्चरर तो सर्विस देने से रहा, ठीक है, लेकिन मान लो कोई ऐसी इंडस्ट्री है जो प्योरली सर्विस प्रोवाइडर है, प्योरली सर्विस प्रोवाइडर है, वो सर्विस देती है, तो वो सर्विस अगर देगी तो जो टैक्स कलेक्ट करेगी वो सर्विस टैक्स होता था। वो कौन सा टैक्स होता था? सर्विस टैक्स होता था। एक्साइज ड्यूटी मैन्युफैक्चरिंग गुड्स पर लगती है। एक्साइज ड्यूटी किस पे लगती है? मैन्युफैक्चर्ड गुड्स के ऊपर। मैन्युफैक्चर्ड गुड्स, और गुड्स को मैन्युफैक्चर कौन करेगा? मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जो प्रोडक्ट को बनाते हैं। तो ये स्टार्ट पॉइंट होता था। ये जो मैन्युफैक्चरर है, जब मैं I D T आप लोगों को पढ़ाऊंगा तो मैं इसका आपको बताऊंगा भी किस तरीके से टैक्स सिस्टम चलता है। जब अपन इनडायरेक्ट टैक्स पढ़ेंगे ना तो मैं आपको विद एग्जांपल समझाऊंगा कि किस तरीके से टैक्स कलेक्ट होता था इनडायरेक्ट टैक्स में। ये मैन्युफैक्चरर जो था ना, मैन्युफैक्चरर जो था ना, उसको एक्साइज ड्यूटी भी लगती थी, उसको वैट लगता था अगर गुड्स की सप्लाई करता था, और अगर साथ में सर्विस देता था तो सर्विस टैक्स भी होती थी। तीन तीन दो दो टैक्स एक साथ। एक्साइज तो कंफर्म लगती थी। एक्साइज यहां होलसेलर और रिटेलर में नहीं लगती क्योंकि ये गुड्स को बनाते नहीं है, ये तो गुड्स को बेचते हैं। भाई होलसेलर रिटेलर तो ट्रेडर हो गए ना, होलसेलर रिटेलर तो कौन हो गए? ट्रेडर हो गए। मैन्युफैक्चरर कौन हो गया? जो गुड्स को मैन्युफैक्चर करता है। तो जो गुड्स को मैन्युफैक्चर करता है उनको एक्साइज ड्यूटी लगती है। उनको क्या लगती थी पहले? एक्साइज ड्यूटी लगती थी। तो ये भी सिस्टम चलता था। और लास्ट में कस्टम है which is tax on import, which is tax on import. What is import? Import यानी कि इंडिया के बाहर से अगर आप कोई गुड्स लेकर आते थे तो एक कस्टम ड्यूटी आपको दे, देनी पड़ती थी।
India के बाहर से अगर आप कोई गुड्स लेकर आते थे तो आपको एक टैक्स लगता है and that is custom duty. तो तीस जून दो हज़ार सत्रह तक ये टैक्स सिस्टम, इसके अलावा भी बहुत सारे टैक्स थे बच्चों, लग्जरी टैक्स, एंटरटेनमेंट टैक्स, बहुत सारे टैक्स थे, ठीक है ना, उस पर भी अपन डिस्कस करेंगे। एक बार मोटा मोटा जो मैंने मेजर रेवेन्यू सोर्स है गवर्नमेंट की, मैंने वो डिस्कस आपके सामने किया है। अब हुआ क्या, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को एक बहुत बड़ा डिसीजन हुआ, गवर्नमेंट को ये मानना पड़ा कि इस टैक्स सिस्टम में, इस टैक्स सिस्टम में जो कस्टमर है ना, उसको बड़ी दिक्कत आ रही है, उसको बड़ी दिक्कत आ रही है, प्रोडक्ट कंपेटिवली महंगा हो रहा है, प्रोडक्ट कंपेटिवली क्या हो रहा है, महंगा हो रहा है। एक मिनट बच्चों, प्रोडक्ट कंपेटिवली क्या हो रहा है, महंगा हो रहा है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने वैट, सर्विस टैक्स, एक्साइज, इस सबको हटा दिया, इस सबको हटा दिया और फर्स्ट जुलाई दो हज़ार सत्रह ऑनवर्ड्स एक टैक्स सिस्टम लेकर आए and that is called G S T, and that is called G S T. Full name भी इसका क्या है, goods and service tax, goods and service tax, goods and service tax, and that is G S T, and that is G S T, and that is G S T, ठीक है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। और एक टैक्स सिस्टम जो पहले भी था और अब भी है, and that is custom, and that is custom. Custom पहले भी था और कस्टम आज भी है। तो अगर मैं मेजर बात करूं हमारे टैक्स स्ट्रक्चर की, इंडिया के टैक्स स्ट्रक्चर की, तो Direct Tax में इन्होंने डाला हुआ है इनकम टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स में डाला हुआ है G S T and custom. Indirect tax में डाला हुआ है G S T and custom. VAT खत्म हो चुका है बच्चों, सर्विस टैक्स खत्म हो चुका है, एक्साइज भी खत्म हो चुका है, एक्साइज भी खत्म हो चुका है, ठीक है। कस्टम पहले भी था, कस्टम आज भी है। तो अगर मैं बात करूं इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम की, के टैक्स स्ट्रक्चर की, तो we have two taxes now and that is G S T and the second one is custom. And direct tax में there is a single tax and which is income tax, which is income tax. So there are three taxes और ये पूरा का पूरा आपका सिलेबस है। तीनों ही टैक्स की एक सिंगल आपका हंड्रेड मार्क का एक बुक बनाया हुआ है, एक मॉड्यूल बनाया हुआ है, जिसमें Direct Tax भी है, जिसमें जीएसटी भी है और जिसमें कस्टम भी है, जिसमें कस्टम भी है, ठीक है, यहां तक ओके। तो ये तीनों हम पढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको एक छोटी सी चीज और बता देता हूं बच्चों, V A T, service and excise still in force on some goods, on some goods.
हुआ ये कि जीएसटी में जब जीएसटी इंट्रोड्यूस हुआ, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से जीएसटी इंट्रोड्यूस हुआ है बच्चों, ये डेट आप याद रखना। तो एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को जब जीएसटी इंक्लूड हुआ, जीएसटी इंट्रोड्यूस हुआ, सॉरी, जब जीएसटी इंट्रोड्यूस हुआ तो सारे गुड्स और सारे सर्विसेज को कवर कर लिया गया कि ठीक है, किसी भी तरीके का गुड्स बेच लो जीएसटी लगेगा, किसी भी तरीके की सर्विस दे लो जीएसटी लगेगा। लेकिन दो ऐसी चीजें हैं जिस पर आज भी जीएसटी नहीं है, गुड्स के होते हुए भी, गुड्स के होते हुए भी, and that is petrol diesel and alcohol. Petrol diesel and alcohol, इन दोनों को जीएसटी के क्राइटेरिया से बाहर रखा हुआ है। इन दोनों को जीएसटी के क्राइटेरिया से बाहर रखा हुआ है कि अगर पेट्रोल डीजल है तो स्टिल अभी भी वही एक्साइज और वैट लग रहा है, और आपका जो अल्कोहल है उस पर स्टिल एक्साइज और वैट लग रहा है, क्योंकि इन दोनों गुड्स को जीएसटी में नहीं लाया गया। और क्यों नहीं लाया गया यह भी मैं आप लोगों को बताऊंगा जब अपन इनडायरेक्ट टैक्स पढ़ेंगे, why it is not included in G S T. लेकिन जीएसटी में पेट्रोल डीजल और अल्कोहल इन दोनों को छोड़ दिया जाए, पेट्रोल डीजल और अल्कोहल इन दोनों को छोड़ दिया जाए तो करीब करीब सारे गुड्स, करीब करीब सारी सर्विसेज को जीएसटी में ला दिया गया है कि अगर आप किसी भी तरीके का गुड्स बेचेंगे आपको जीएसटी देना पड़ेगा, कलेक्ट करना पड़ेगा और भारत सरकार को देना पड़ेगा, कलेक्ट करना पड़ेगा और भारत सरकार को देना पड़ेगा। इनडायरेक्ट टैक्स इसलिए है कि हम जिससे कलेक्ट करेंगे भारत सरकार उससे कलेक्ट नहीं करेगी, जिसने कलेक्ट किया है उससे कलेक्ट करेगी। इनडायरेक्ट वे में टैक्स आता है, इनडायरेक्ट वे में टैक्स आता है, इसीलिए इसको इनडायरेक्ट टैक्स कहा जाता है, इसीलिए इसको इनडायरेक्ट टैक्स कहा जाता है। ठीक है, तो बच्चों फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स में डीटी और आईडीटी दोनों को डाला हुआ है इन लोगों ने। ठीक है, fifty D T and fifty I D T. Clear है यहां तक? ओके, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अभी हम जो स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट करेंगे बच्चों डीटी, डायरेक्ट टैक्स, या तो डायरेक्ट टैक्स बोल लो या इनकम टैक्स बोल लो, एक ही बात है। पहले ऐसा होता था कि डायरेक्ट टैक्स में अलग अलग टैक्स होते थे तो डीटी अलग बोला जाता था और उन टैक्सेस को अलग बोला जाता था, बट अब तो आप चाहे डीटी बोल लो चाहे इनकम टैक्स बोल लो, बात एक ही है, क्योंकि डीटी ही इनकम टैक्स है, क्योंकि अब एक ही टैक्स बचा है and that is income tax, the tax which is charged on income, कि इनकम अर्न करोगे टैक्स देना पड़ेगा। और मैं आपको एक बात और बता दूं, बचपन से आज तक मैंने कभी डायरेक्ट टैक्स पे ही नहीं किया होगा। As a student, as a student मैंने बचपन से आज तक, अगर मैं स्टूडेंट रहा हूं, जैसे आप स्टूडेंट्स हैं, बचपन से आज तक आप लोगों ने कभी भी इनकम टैक्स पे नहीं किया। क्यों पे नहीं किया? क्योंकि कभी इनकम अर्न ही नहीं की। जब तक इनकम ही अर्न नहीं होगी डीटी जाएगा ही नहीं, इनकम टैक्स जाएगा ही नहीं, क्योंकि इनकम के ऊपर ही लगता है ये। लेकिन बचपन से आज तक आप कस्टमर तो रहे हैं, बचपन से आज तक आप कस्टमर तो रहे हैं, तो आप लोगों ने हर बार इनडायरेक्ट टैक्स तो दिया है बच्चों। आप जीएसटी पे करके आते हो, आप खाना खा के आते हो, आप जीएसटी पे करके आते हो, आप किसी तरीके की कोई सर्विस लेते हो, आप जीएसटी पे करके आते हो। बचपन से आज तक आपने जीएसटी तो पे किया है, लेकिन बचपन से आज तक एज अ स्टूडेंट लाइफ आपने कभी direct tax, income tax pay नहीं किया होगा, क्योंकि इनकम टैक्स तो इनकम पर लगता है। जब तक कमाऊंगा नहीं तब तक टैक्स दूंगा नहीं, जब तक कमाऊंगा नहीं तब तक टैक्स दूंगा नहीं। क्लियर है? तो एक बार के लिए ये छोटा सा जो चार्ट है आपके सामने, इसको आप नोट कीजिएगा, ठीक है। बराबर आपको चीजें नोट करनी होगी बच्चों, जो भी मैं यहां पर लिखवाता हूं, ठीक है, किस तरह से हम पढ़ेंगे, ठीक है। मैं देखो, मैं आप लोगों को बता दूं, Direct Tax और इनडायरेक्ट टैक्स दोनों में जो इंपॉर्टेंट है वो ये है प्रोविजन। दोनों में जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है? वो प्रोविजन है। अब प्रोविजन का मतलब क्या होता है भाई? प्रोविजन का मतलब है कि गवर्नमेंट, जैसे मैं इनकम टैक्स की अगर बात करूं तो इनकम टैक्स में फला इनकम है, या तो उस पर टैक्स लगेगा या उस पर टैक्स नहीं लगेगा, ये याद करना है। फला इनकम है, टैक्स लगेगा तो कितना लगेगा, अगर लगेगा तो उसमें से कोई छूट है क्या, कैसे देना है, कितना देना है, कब देना है, ज्यादा दे दिया तो क्या होगा, नहीं दिया तो क्या होगा, ये सब इनकम टैक्स का पार्ट है। तो हमें वो प्रोविजन याद करने पड़ेंगे कि कितनी इनकम पर टैक्स लगता है, कितनी इनकम पर टैक्स नहीं लगता है, कौन सी इनकम पर टैक्स लगता है, कौन सी इनकम पर टैक्स नहीं लगता है, ये सब बातें अपन याद करेंगे। वो बोर्ड पर ही होगा, मॉड्यूल से भी कराऊंगा, कुछ बोर्ड से भी कराऊंगा। क्वेश्चंस मॉड्यूल के करेंगे, कुछ सेल्फ करेंगे, कुछ पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चंस करेंगे। तो इस तरीके से आपकी प्रिपरेशन होगी। क्लियर है यहां तक? ओके, तो let's start with income tax, let's start with the direct tax. ठीक है, चलिए ये एक बार के लिए आ, आप नोट कर लें, ये नोट कर लें फटाफट से।
हाँ जी, नोट डाउन बच्चों। चलिए let's start with income tax, let's start with income tax. देखो इसको बच्चों दो पार्ट्स में पढ़ना है भाई। इनकम टैक्स का मतलब तो मैंने बता ही दिया, a tax on income, a tax on income. तो बच्चों इसको हम दो पार्ट में पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे ऐसी कौन सी इनकम है जिस पर टैक्स लगेगा, ऐसी कौन कौन सी इनकम है जिस पर टैक्स लगेगा, और अगर टैक्स लगेगा तो कितना लगेगा। ठीक है, तो एक तो पढ़ेंगे हम इनकम क्या है और उसके ऊपर टैक्स कितना है, उसके ऊपर टैक्स कितना है। इनकम और टैक्स दो अलग अलग पार्ट में पढ़ेंगे। तो let's start with income. सबसे पहले अपन इनकम पिक करते हैं कि इनकम का मतलब क्या है। इनकम टैक्स में, Direct Tax में कौन कौन सी इनकम्स आती हैं, यहां पर कौन कौन सी इनकम्स आती हैं। तो अगर मैं इनकम की बात करूं बच्चों, अगर मैं इनकम की बात करूं बच्चों, तो हो सकता है आपकी नजर में कोई भी इनकम हो, उसका कोई भी नाम हो, कोई भी इनकम हो, कोई भी नाम हो, कि नौकरी कर रहा है, व्यापार कर रहा है, ठीक है, किराया आ रहा है, ठीक है, तो कौन कौन सी इनकम को किस तरीके से इनकम टैक्स में आपको प्रेजेंट करना है। तो बच्चों इनकम को इनकम टैक्स में गवर्नमेंट ने पांच पार्ट्स में डिवाइड किया है। कितने पार्ट्स में? पांच पार्ट्स में डिवाइड किया है। किसको? इनकम को। बोला कि भाई इनकम कहां कहां से हो सकती है? इनकम हो सकती है सैलरी से, इनकम हो सकती है हाउस प्रॉपर्टी से, इनकम हो सकती है बिजनेस से या प्रोफेशन से, इनकम हो सकती है कैपिटल गेन, बताता हूं क्या है। और फिर भी आपको नहीं समझ में आ रहा तो वो अदर सोर्सेज, तो वो अदर सोर्सेज। गवर्नमेंट ने इनकम को बच्चों पांच पार्ट्स में डिवाइड किया है। कितने पार्ट्स में? पांच पार्ट्स में इनकम को डिवाइड किया है। भाई इनकम होगी सैलरी से, हाउस प्रॉपर्टी से, बिजनेस या प्रोफेशन से, कैपिटल गेन से, अदर सोर्सेज से। आप मुझे कोई भी इनकम बोल दो, आप मुझे कोई भी इनकम बोल दो, मैं इन पांच में से उनको एडजस्ट कर दूंगा, मैं इन पांच में से उनको एडजस्ट कर दूंगा। अच्छा एक चीज और बच्चों, इनकम टैक्स या जीएसटी या कस्टम, सब जो है ना, जो बातें कही गई हैं, जो प्रोविजन प्रोविजन में कर रहा था कि ये बात कह गई, ये बात कह दी गवर्नमेंट ने, ये बात कह दी, वो जो बातें कही है ना, वो सेक्शन वाइज कही है। किसके वाइज? Section wise. तो यहां पे इनकम टैक्स में और जीएसटी में, कस्टम में आपको सेक्शन वाइज चीजें याद करनी है। कैसे? Section wise. कुछ सेक्शन वाइज करनी है, कुछ बातें हम बिना सेक्शन के भी याद कर लेंगे कि मान लो सेक्शन टू है, सेक्शन टू है जो डेफिनेशंस का है, वो हर तरह की डेफिनेशंस दी हुई है। सेक्शन टेन है जिसमें कहा गया है कि कौन कौन सी इनकम पर टैक्स नहीं लगेगा। तो कुछ ना कुछ बातें सेक्शन वाइज की गई है, सेक्शन वाइज, ठीक है। Section one, two, section three, section four, section five, six, seven, इस तरीके से अपन को चलना है। तो यहां जो मैंने आपको सीरीज लिखी है ना, ये मैंने ऐसे ही नहीं लिखी। सबसे पहले सेक्शन वाइज में गवर्नमेंट ने सारी इनकम से रिलेटेड, जो सैलरी से रिलेटेड बातें है वो लिखी। जब सैलरी के सेक्शंस खत्म हो गए, उसके बाद स्टार्ट हुआ हाउस प्रॉपर्टी के सेक्शंस। हाउस प्रॉपर्टी का खत्म होके शुरू हुआ बिजनेस, उसके बाद हुआ कैपिटल गेन, उसके बाद हुआ अदर से। तो आप अगर अभी समझ में भी नहीं आ रहा है ये सेक्शन क्या चीज है तो भूल जाओ, बस मैं आपको इतना सा थोड़ा सा डे वन में कह दूंगा कि चीजें जो यहां पे मैंने पांच इनकम का पार्ट लिखा है, ये सीरीज वाइज ही आपको याद करनी है कि पहले सैलरी आता है, फिर हाउस प्रॉपर्टी आता है, फिर बिजनेस आता है, फिर कैपिटल गेन आता है और फिर अदर सोर्सेज आता है। अब अपन देखते हैं इनकम्स, देखा इन पांच में एडजस्ट हो जाएगी क्या। देखो सैलरी से इनकम क्या होती है कि मैं कहीं काम कर रहा हूं किसी के बाउंडेशन में, उसके टारगेट्स पूरे करने के लिए इस पेटे वो मुझे कोई भी अमाउंट पे करता है, मेरे लिए वो सैलरी है, मेरे लिए वो क्या है, सैलरी। तो जॉब अगर आप करते हैं तो वहां से जो आपको पैसा मिलता है वो पैसा आपकी पॉकेट में आता है, वो पॉकेट में आया हुआ पैसे को हम क्या बोलेंगे, इनकम बोलेंगे। अब उसके ऊपर टैक्स कितना जाएगा वो हम टैक्स में पढ़ेंगे। अभी तो हम ये बात कर रहे हैं कि जो पॉकेट में मेरे पास में सैलरी आ गई, क्या उसके ऊपर टैक्स देना है क्या? अभी तक तो देना है, अभी तक तो देना है। हाँ, मैं जॉब करता हूं तो जॉब के दौरान जो मुझे पैसा आता है वो अलग अलग नाम से भी आता है।
वो सैलरी, और ये मैं बता दूं, ये पांच इनकम के जो पार्ट्स हैं बच्चों, ये पांच चैप्टर्स हैं आपकी बुक में, ये पांच चैप्टर्स हैं आपकी बुक में, सारा सब कुछ इन्हीं पांच में है। ये पांच समझ में आ गया समझो पूरी डी टी आ गई, ये पांच समझ में आ गया तो समझो पूरी डी टी आ गई। तो बच्चों सैलरी का मतलब हो गया कि मैं कहीं काम कर रहा हूं, काम के दौरान कुछ मुझे अमाउंट मिलता है, वो अमाउंट सैलरी है, वो सैलरी हेड में जाएगा। इनको हेड बोलते हैं, salary head, house property head, business head, capital gain head, other sources head, इस तरीके से। हाउस प्रॉपर्टी क्या है? रेंटल इनकम, कि भैया मेरी बिल्डिंग है उसको मैंने किराए पर दे रखा है, किराया मेरे को मिलता है, इनकम होती है मेरे को, इनकम अर्न करता हूं। तो गवर्नमेंट की नजर में वो इनकम कौन से हेड में जाएगी? वो हाउस प्रॉपर्टी हेड में जाएगी। सैलरी में कैसे लेके जाओगे, वो सैलरी है ही नहीं। नेचर समझना है अपन को, किसका? इनकम का नेचर समझ के उसको सही जगह भेजना है। क्यों भेजना है? क्योंकि टैक्स उसके अकॉर्डिंग ही लगता है, टैक्स उसके अकॉर्डिंग ही लगता है, तो सही जगह भेजना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो मुझे रेंटल इनकम मिली, वो रेंटल इनकम कहां चली गई? हाउस प्रॉपर्टी में चली गई, हाउस प्रॉपर्टी में चली गई। अब आते हैं अपन बिजनेस और प्रोफेशन पे, अब आते हैं अपन बिजनेस और प्रोफेशन पे। नाम से ही पता चल रहा है बिजनेस। अब मैं भैया खुद का ही बिजनेस करता हूं, खुद का काम करता हूं, खुद ही इनकम अर्न करता हूं। लॉस होगा तो मेरा होगा, प्रॉफिट होगा तो मेरा होगा, लॉस होगा तो मेरा होगा, प्रॉफिट होगा तो मेरा होगा। मैंने ही पूंजी लगाई है, मैं ही पूंजी निकालूंगा। तो मैं अगर सेल्फ एम्प्लॉयड हूं और वहां से कुछ कमा लेता हूं, वहां से कुछ कमा लेता हूं, कुछ इनकम अर्न कर लेता हूं, तो इस इनकम को कौन से हेड में लेके जाऊंगा? बिजनेस में लेके जाऊंगा। उस इनकम को कौन से हेड में लेके जाऊंगा? बिजनेस में लेके जाऊंगा। अब आती है कैपिटल गेन। कैपिटल गेन में बच्चों दो चीजें इंपॉर्टेंट आती हैं, एक शेयर्स और एक इमूवेबल प्रॉपर्टी। हालांकि पूरा का पूरा चैप्टर है, लेकिन मैं थोड़ा सा इंट्रो आपको देने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर आप शेयर्स बेचते हैं, जैसे मान लो एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट मैं मेरी प्रैक्टिस कर रहा हूं, मैं मेरा प्रैक्टिस कर रहा हूं, तो सोचो अगर एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट मैं खुद का प्रैक्टिस कर रहा हूं, तो मैं जो अर्न कर रहा हूं इन पांच में से आपको कहां दिख रहा होगा? खुद का कर रहा हूं ना, सेल्फ एम्प्लॉयड हूं, तो वहां से जो अर्न करूंगा वो कहां लेके जाऊंगा? बिजनेस में लेके जाऊंगा। कहां लेके जाऊंगा? बिजनेस में। मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूं, साथ में मैंने दो प्रॉपर्टी परचेज की हुई है, उनको रेंट पे दे रखा है मैंने, वहां से मुझे एक लाख रुपए महीने का रेंट आता है, वहां से मुझे एक लाख रुपए का रेंट आता है, पॉकेट में तो पैसा आ ही रहा है, पॉकेट में पैसा आ गया ना भैया, इनकम है। अब उसके ऊपर टैक्स लगेगा कि नहीं लगेगा वो बात की बात है, बट इनकम तो है। अभी हमारा टारगेट है इनकम है कि नहीं है, इनकम तो है कि वो जो रेंट का पैसा मुझे आया वो इनकम तो है। क्लियर है? अच्छा जी, साथ में मैं कहीं जॉब भी करता हूं, जैसे मैं यहां पढ़ाने आ रहा हूं और मेरे को सैलरी मिलता है, मेरे को सैलरी मिलता है, तो इनकम तो हो रही है, कहां लेके जाऊंगा उसको? सैलरी में लेके जाऊंगा। अब वो जो दो प्रॉपर्टी थी उसमें से एक प्रॉपर्टी मैंने बेच दी, कि भैया पचास लाख की एक प्रॉपर्टी परचेज की थी, उसको मैंने सत्तर लाख में बेच दी। पचास लाख की एक प्रॉपर्टी परचेज की थी, उसको कितने में बेच दी? सत्तर लाख रुपए में बेच दी। तो सोचो पचास की चीज अगर सत्तर में बेची तो बीस लाख का प्रॉफिट हो गया ना। बीस लाख का क्या हो गया? प्रॉफिट हो गया। तो बीस लाख रुपए क्या बन गई? इनकम बन गई। अब इनकम तो बन गई, अब उस इनकम को इन पांच में से एक जगह एडजस्ट करना है टैक्स देने के लिए, तो कहां लेके जाऊं उस इनकम को? कैपिटल गेन में। कहां लेके जाऊंगा? कैपिटल गेन में। शेयर मार्केटिंग करता हूं मैं, शेयर्स खरीदता हूं, बेचता हूं, खरीदता हूं, बिजनेस नहीं है। शेयर मार्केटिंग करना अगर मेरा बिजनेस है तो फिर वो बिजनेस में जाएगा, बट उसको तो मैं as investment as a investment में शेयर्स परचेज करता हूं, ठीक है, और शेयर्स बेच देता हूं। प्रॉफिट हुआ, सौ रुपए का खरीदा था, दो सौ रुपए का बेच दिया, सौ रुपए कमा लिए, इनकम तो है। उस इनकम को कहां लेके जाओगे बच्चों? कैपिटल गेन में। कहां लेके जाओगे? कैपिटल गेन में। क्लियर है यहां तक? और एक है आपका अदर सोर्सेस। इनकम तो है लेकिन ना सैलरी का पार्ट है, ना हाउस प्रॉपर्टी का पार्ट है, ना बिजनेस का पार्ट है, ना वो कैपिटल गेन है, तो जो जिसका कोई नहीं उसका अदर सोर्सेज है। जिसका कोई नहीं उसका कौन है? अदर सोर्सेज है। जैसे कि suppose as a chartered accountant, ठीक है, मेरे पास में कौन बनेगा करोड़पति से एक कॉल आया, ठीक है, कि आइए आप कौन बनेगा करोड़पति में, कौन बनेगा करोड़पति में मैं चला गया और वहां पे मैं सात करोड़ रुपए जीत लिया, ठीक है, सोचे तो बड़ा सोच ले, ठीक है, तो सात करोड़ रुपए मैं कौन बनेगा करोड़पति में जीत लिया। अब सात करोड़ रुपए भैया मेरे पॉकेट में आ रहा है, अब कहां लेके जाऊं साहब उसको? सैलरी तो लेगी नहीं, सैलरी कैसे हो सकती है, जॉब थोड़ी है। हाउस प्रॉपर्टी जाएगी नहीं, क्यों नहीं जाएगी, कोई रेंटल इनकम है क्या? बिजनेस प्रोफेशन भी नहीं लेगा, क्यों नहीं लेगा, बिजनेस थोड़ी है वो मेरा। कैपिटल गेन ले लेगा ना, ना तो शेयर बेच के आया ना प्रॉपर्टी बेच के आया, बट इनकम तो है, कहां जाएगी? अदर सोर्सेज में। कहां जाएगी? अदर सोर्सेज में। आ रही है बात समझ में? मैंने मेरा सेविंग अकाउंट है, उस सेविंग अकाउंट में मेरा एक करोड़ रुपए डिपॉजिट है। अब एक करोड़ रुपए डिपॉजिट है तो बैंक ब्याज देती है, इंटरेस्ट देती है। बैंक क्या देती है? इंटरेस्ट। उस एक करोड़ के ऊपर एक लाख रुपए का इंटरेस्ट बन गया भैया, जो बैंक मुझे दे रही है, एक लाख रुपए का ब्याज इंटरेस्ट। ना सैलरी है, ना हाउस है, ना बिजनेस है, ना कैपिटल गेन है, इनकम तो है ना, कहां जाएगी? अदर सोर्सेज में, अदर सोर्सेज में। तो एक नॉर्मल इंट्रोडक्शन दे रहा हूं अभी, पूरा का पूरा डिटेल्ड चैप्टर है भैया, पूरा का पूरा डिटेल्ड चैप्टर है। अभी तो मैं आपके माइंड को ये एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा हूं कि इनकम को आपको किस तरह से डिटरमाइन करके इनको सही जगह भेजना है। सही जगह भेजना पड़ेगा, गलत जगह भेज दिया तो गए काम से, गए काम से। फिर क्लियर है यहां तक? तो ये पांच इनकम के पार्ट हैं। फिर इस पांच के ऊपर मैं टैक्स कितना पे करूंगा वो मेरा, ये मेरा पार्ट ए है, और ये मेरा पार्ट बी है। और अभी हम पार्ट ए पढ़ रहे हैं, इनकम क्या है, इनकम कौन सी है, किस पर टैक्स है और किस पर टैक्स नहीं है। फिर टैक्स डिटरमाइन करना, ये पार्ट बी में हम करेंगे determination of tax, determination of value of tax. फिर हम यहां निकालेंगे टैक्स की वैल्यू जो हमको भारत सरकार को पे करनी है, जो हमें भारत सरकार को पे करनी है। तो पहले तो आप इनकम पे आ जाए। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं इनकम, क्योंकि यहां पे कुछ टर्मिनोलॉजी है, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हमें समझना पड़ेगा। इनकम अर्न करने वाला कौन है, कौन से साल की इनकम लेंगे, कौन से साल में टैक्स देंगे, उनको एक शब्दों में पिरोया है इनकम टैक्स ने, तो वो लैंग्वेज क्या है, वो टर्म क्या है, वो वर्ड क्या है, वो हमें देखना होगा। एक बार आप ये फटाफट से पांचों हेड की इनकम लिख लीजिए। पांच आपके सामने चैप्टर्स सामने हैं आपके। डन बच्चों? चलिए जी, अब कुछ टर्म्स हैं वो हम देख लेते हैं। पर्सन, इनकम टैक्स में पर्सन कौन है, इनकम अर्न करने वाले कौन कौन हो सकते हैं, इनकम अर्न करने वाले कौन कौन हो सकते हैं, वो हमें पढ़ना होगा। क्यों सर, इनकम अर्न करने वाले अलग अलग हैं क्या? बिल्कुल अलग अलग है, और उन सब पर अलग अलग टैक्स भी है, टैक्स की रेट ही अलग अलग है, किसी पर पांच है, किसी पर दस है, किसी पर बीस है, किसी पर। तो पर्सन में कौन कौन है बच्चों? एक पर्सन है इंडिविजुअल, एक है एच यू एफ, फुल फॉर्म है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, एक है पार्टनरशिप फर्म, एक है कंपनी, एक है ए ओ पी, फुल फॉर्म है एसोसिएशन ऑफ पर्सन, एक है B O I body of individual, एक है लोकल अथॉरिटी, एक है आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, एक है आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। इतने लोग हैं जो इनकम अर्न करते हैं, इतने लोग हैं जो इनकम अर्न करते हैं, तो हमें स्टेटस पता होना जरूरी है कि भैया सैलरी कमाई तो किसने कमाई, हाउस प्रॉपर्टी की रेंटल इनकम हुई तो किसको हुई। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि टैक्स अकॉर्डिंगली लगता है। अगर कंपनी रेंटल इनकम अर्न करती है तो वो कंपनी तीस परसेंट टैक्स देगी, लेकिन वही रेंटल इनकम कोई इंडिविजुअल पर्सन अर्न करता है, इंडिविजुअल अर्न करता है तो बच्चों जो रेट है वो ऐसे है पांच, दस, पंद्रह, बीस, इस तरीके से। न्यू स्लैब के अकॉर्डिंग, पुरानी स्लैब के अकॉर्डिंग है पांच, बीस, तीस, अभी आएंगे उसके ऊपर भी। एच एफ है, पार्टनरशिप फर्म तीस परसेंट देती है, ठीक है, ए ओ पी स्लैब है, अभी आएंगे उसके ऊपर में। लेकिन हमें पर्सन समझना जरूरी है कि इनकम टैक्स में ये सब लोग इनकम अर्न करते हैं, इनकम अर्न करते हैं और सबके ऊपर टैक्स सिस्टम अलग अलग है। पहले बात करते हैं इंडिविजुअल की। भैया इंडिविजुअल कौन होता है? एक अकेला व्यक्ति, एक अकेला आदमी। जैसे कि मैं एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट मैं खुद की प्रैक्टिस करता हूं, रेंट की इनकम होती है खुद की होती है, सैलरी है खुद कमा रहा हूं, बिजनेस कर रहा हूं खुद कर रहा हूं, खुद कर रहा हूं, एक अकेला ओनर हूं बिजनेस का, ठीक है, प्रॉपर्टी बेच रहा हूं, खुद के नाम की प्रॉपर्टी बेच रहा हूं, ठीक है, सब कुछ खुद के नाम पे है, तो वो होंगे इंडिविजुअल। क्योंकि आपको जब क्वेश्चन गिवन होगा तो ऐसे लिखा होगा Mister X individual person, X and Y a partnership firm, X and H U F, X private limited, Y limited, ठीक है, X Y Z association of person, इस तरीके से आपको क्वेश्चन मिलेगा। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि इनकम जो दी हुई है क्वेश्चन में वो कौन से पर्सन की दी हुई है, कौन से पर्सन की दी हुई है। तो इंडिविजुअल तो हो गया एक अकेला व्यक्ति, एच एफ नाम से पता चला है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, एक फैमिली मेंबर्स हैं जिसमें पापा हो गए, मम्मी हो गए, दो बेटे हो गए और एक बेटी हो गया, मान लो फॉर एग्जांपल, या एक बेटा और एक बेटी हो गया, चार लोग हैं, मदर फादर एक बेटा और एक बेटी, चारों ने मिलकर एक फैमिली भाई फैमिली तो है ही, मिलकर इन्होंने क्या करा, मिलकर इन्होंने एक एंटिटी बना दी फैमिली। कि होता क्या था मैं आपको बताता हूं एचयूएफ में, जब डिटेल्ड में जब मैं एचयूएफ कराऊंगा तब मैं आपको बता भी दूंगा। बस ये भी आपको इतना सा याद रखना है कि फैमिली मेंबर्स मिलकर एक बिजनेस क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है, एक पूल बना लेते हैं कि उसमें मान लो बेटा भी कमा रहा है, बेटी भी कमा रहा है, मम्मी भी कमा रही है, पापा भी कमा रहे हैं। अब चारों इंडिविजुअल इंडिविजुअल तो टैक्स दे ही रहे हैं, लेकिन चारों जो टैक्स दे रहे हैं वो थोड़ा सा टैक्स बचाना चाह रहे हैं, तो वो चारों अपनी इनकम का कुछ ना कुछ पार्ट एचयूएफ में डाल देते हैं और एक नई एक नई एचयूएफ बना के एक नया टैक्स और ले लेते हैं, उसका फायदा ले लेते हैं। वो फायदा कैसे ले लेते हैं वो मैं आगे बताऊंगा, लेकिन अभी आपको एचयूएफ की डेफिनेशन में इतना सा समझना है कि फैमिली मेंबर्स मिलकर किसी तरीके का कोई ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करते हैं, कोई एंटिटी क्रिएट करते हैं, कोई बिजनेस क्रिएट करते हैं, तो उसका नाम एचयूएफ हो जाएगा, Hindu undivided family. Partnership firm, जब दो लोग मिलकर कोई बिजनेस करते हैं वो पार्टनरशिप फर्म है, और वही दो लोग मिलकर कंपनी क्रिएट कर लेते हैं। भाई जिसके आगे नाम के लास्ट में लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड है वो कंपनी है। और भाई एमसीए में रजिस्टर्ड होती है ये, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, जिसपे R O C registrar of company का कंट्रोल रहता है, ठीक है। पार्टनरशिप फर्म में तो किसी का कंट्रोल नहीं है। भाई दो लोग मिलकर एक डीड बना लेते हैं, उसमें अपनी सारी शर्तें लिख लेते हैं, जो भी मेरी शर्तें हैं, आप फाउंडेशन में पढ़कर ही आ रहे हैं पार्टनरशिप फर्म और कंपनी का डिफरेंस, तो तो पार्टनरशिप फर्म में तो दो व्यक्ति मिलकर एक फर्म बना लेते हैं, एक डीड बना लेते हैं, उसमें डिसाइड कर लेते हैं क्या काम करेंगे, काम करेंगे तो पैसा जो बांटेंगे, प्रॉफिट जो बांटेंगे वो किस रेशियो में बांटेंगे। एसोसिएशन ऑफ पर्सन, नाम से पता चल रहा है association of person. Association of person का मतलब हो गया ग्रुप ऑफ पर्सन, कि मान लो इंडिविजुअल और एक कंपनी, इन दोनों ने मिलकर इन दोनों ने मिलकर एक नया बिजनेस क्रिएट कर लिया। Association of person, a group of person, a group of person, persons का समूह, दो लोग, कोई भी दो पर्सन इस पूरी लिस्ट में कोई भी दो लोग मिलकर कोई काम करते हैं तो वो एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, ए ओ पी। यहां पर बेसिकली आपकी एनजीओज भी आती हैं, ठीक है, आपकी कोऑपरेटिव सोसाइटी आती है, नॉर्मल सोसाइटी आती है, वो सब ए ओ पी का ही पार्ट होता है, वो सब ए ओ पी का ही पार्ट होता है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन। इवन आपका जो C M A institute, C A institute है, वो भी ए ओ पी ही है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है। Body of individual, body of individual, body of individual, body of individual में होता क्या है, दो इंडिविजुअल मिलकर एक बिजनेस करते हैं, दो इंडिविजुअल मिलकर क्या करते हैं, एक बिजनेस करते हैं। लेकिन अब वो दो दो इंडिविजुअल जो बिजनेस करते हैं वो फर्म नहीं क्रिएट करते, पार्टनरशिप फर्म क्रिएट नहीं करते, कोई डीड नहीं बनाते, लॉन्ग टर्म के लिए काम नहीं करते, एक छोटे से विजन के लिए काम करते हैं। Once your vision done, B O I finished. ठीक है, तो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल एक पर्टिकुलर टारगेट के लिए, एक पर्टिकुलर विजन के लिए जो दो लोग मिलकर काम करेंगे, दो इंडिविजुअल मिलकर जो काम करेंगे, and that is body of individual. इसको और डिटेल में भी अपन पढ़ेंगे बी ओ आई ए ओ पी को। अभी मोटा मोटा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। लोकल अथॉरिटी जैसे कि एल आई सी हो गई, जिसमें गवर्नमेंट का थोड़ा बहुत स्टेक रहता है, जिसमें गवर्नमेंट का थोड़ा बहुत क्या रहता है, स्टेक रहता है। और इसके बाद ऐसा पर्सन जो इनमें कहीं पर भी कवर नहीं हो पा रहा, तो वो कहां चला जाएगा, आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन में चला जाएगा, आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन में चला जाएगा। तो ये आपकी पर्सन की नॉर्मल डेफिनेशन। ठीक है, अब दो टर्म हम और देख लेते हैं बच्चों, एक होता है प्रीवियस ईयर और एक होता है असेसमेंट ईयर। भाई इनकम जो लूंगा वो कौन से ईयर की लूंगा, कौन से मंथ की लूंगा, वो इंपॉर्टेंट है। तो बच्चों मंथ जो चलेगा आपका बारह महीने का इनकम हम लेते हैं, उसके ऊपर टैक्स लेते हैं, तो शुरुआत तो एक अप्रैल से ही होती है और खत्म वो इकतीस मार्च को ही होता है, खत्म वो इकतीस मार्च को ही होता है। और इनकम टैक्स में थोड़ी बहुत आप लोगों को पता होगा, हर साल इनकम टैक्स में टैक्स सिस्टम थोड़ा थोड़ा चेंज होता रहता है। हर साल बजट आता है फरवरी में, फरवरी में बजट आता है। तो देखो जब बजट फाइनेंस मिनिस्टर पढ़ते हैं तो वो बताते हैं ना, भैया इस ये ये इनकम है, इन इन इनकम पर ये ये टैक्स है, इन इन इनकम पर अब टैक्स हटा दिया गया है, इतना टैक्स रखा गया है, ये एक्स्ट्रा चीज हमने और इंट्रोड्यूस की है। तो हर साल बजट आता है, हर साल बजट आता है, हर साल चेंज होता है। तो हमें भी अभी हमारा दो हज़ार तेईस चल रहा है, अभी हमारा दो हज़ार तेईस चल रहा है, तो आप लोगों का जो प्रीवियस ईयर रहेगा वो प्रीवियस ईयर क्या रहेगा, वो प्रीवियस ईयर रहेगा दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस। क्या रहेगा, दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस। तो आपका असेसमेंट ईयर क्या हो जाएगा, असेसमेंट ईयर हो जाएगा आपका दो हज़ार चौबीस दो हज़ार पच्चीस। ठीक है, लेकिन अभी आप लोगों का दिसंबर अटेम्प्ट लगेगा, तो एक बार अपन इसको बाईस तेईस तेईस चौबीस असेसमेंट कर लेते हैं, फिर साथ के साथ मैं आप लोगों को बता भी जाऊंगा। चलो नया असेसमेंट ही पढ़ते हैं बच्चों अपन, है ना। तो फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस ये आपका फाइनेंशियल ईयर। पहले प्रीवियस ईयर की बात करता हूं। प्रीवियस ईयर आपका क्या है, आपका प्रीवियस ईयर का मतलब क्या होता है? प्रीवियस ईयर का मतलब होता है वो ईयर जिसमें इनकम अर्न की जाती है, year in which income earn, year in which income earn.
Year in which income earn, और assessment year, year in which tax paid. भाई जाहिर सी बात है, इनकम अर्न करूंगा इस बारह महीने के लिए, इनकम अर्न करूंगा इस बारह महीने के लिए, फिर उस बारह महीने में जो मैंने इनकम कमाई पांच हेड में से जहां पर भी कमाई उसका टैक्स तो नेक्स्ट ईयर ही दूंगा ना। तो जिस ईयर टैक्स देता हूं ना उस ईयर को असेसमेंट ईयर बोला जाता है। जिस ईयर टैक्स देता हूं उस ईयर को क्या बोला जाता है? असेसमेंट ईयर बोला जाता है, असेसमेंट ईयर बोला जाता है। ठीक है, तो previous year in which income earn and assessment year in which tax paid. तो आप असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस के लिए पढ़ेंगे। असेसमेंट ईयर कौन से ईयर के लिए पढ़ेंगे? चौबीस पच्चीस के। ठीक है, यहां तक ओके जी, यहां तक कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी? ठीक है, अब हम आगे वो जो मैंने पांच हेड आप लोगों को करवाए हैं और ये नॉर्मल नॉर्मल जो डेफिनेशंस हैं, नॉर्मल नॉर्मल जो टर्मिनोलॉजीज हैं, वो तो हम साथ के साथ साथ के साथ करते जाएंगे। तो अब हम जो नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट करेंगे पांच हेड में से कोई एक हेड उठाएंगे और उसको स्टार्ट करेंगे। पांच चैप्टर्स है, पहले उन पांच चैप्टर्स को समझने की कोशिश करते हैं, काफी हद तक आप लोगों को डीटी ही ढंग से समझ में आ जाएगा। ठीक है, जैसे ही एक हेड करोगे आपको डीटी का एक नॉर्मल समझ में आ जाएगा चीज क्या है। ठीक है, बाकी का अपन कल देखते हैं, आज के लिए इतना ही। चलो thank you बच्चों, बाय बाय, गुड नाइट।